रवाचेत लोकसभा के माननिय सांसा सदस्यों का स्वागत करते हुए मैं मेरे प्रधान मंतरी आधनिया नरेंद्र मोदी जी को बधाई देता हूँ आपकी वज़ा से एंडिये को ये प्रचन जीत हासिल हुई है इसका श्रे आपको जाता है सर आप भी में वो इच्छा शक्त थी कि जिसने इतिहास में इस तरीके की प्रचन जीत को दर्च कराने का काम किया ये कोई सामाने बात नहीं थैं कि लगातार तीसरी बार प्रधान मंतरी जी के नेत्रितों में इंडिये को इतनी बड़ी जीत मिलती गई हम लोग सब जब छेतर में जाते थे आपके नाम पर इस तरीके का उस्सा देखने को मिलता था ये हम सब के लिए गर्व की बात होती थी कि हमारे नेता एक ऐसा नेत्रत करता हम लोग के पास है जिसको लेकर जनता में विश्वास है आप ही की वज़ा से सर आज दुनिया के सामने हम लोग गर्व से कहते हैं कि भारत देश की पांट और शहर की दूरी को मिटा सकता है आप ही में वो इच्छा शक्ती है जो अमीर और गरीबी के फासले को पाड़ सकता है आप ही में वो इच्छा शक्ती है सर जिसने ये लक्षे रख्था की 2047 तक भारत को हम लोग विक से देश बनाएंगे और भारत को विक से देश कि और आप ही हम लोगों को लेकर चल सकते हैं मैं यहां इस सदन में मौझूद तमाम वरिश नेताओं का अभिवादन करते हुए मैं चिरागपासवान जो यहां पर प्रस्ताव माननिय रक्षामंत्री जी आदनिय राजना सिंग जी के द्वारा आया है मैं चिरागपासवान म मैं इतना जरूर कहूंगा सर मेरे नेता मेरे पिता आदनिय रामविलास पासवान जी ने एक सपना देखा था और उन्होंने हमेशा कहा था कि मैं उस घर में दिया जलाने चला हूं जिस घर में सदियों से अंधेरा है मुझे लगता है उनके इस सपने को उनके इस लक्षे क और करोडों देश्वासियों को अंधकार से निकालने की उमीद एक मात्र आप है सर इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत आभार जैहन